पाठ चौदह, sheru ने dhundhi गेंद, नाटक। माँ माँ, जरा पाँच रुपए देना, जल्दी, एकदम जल्दी। अच्छा, ये पाँच रुपए किस नेक काम में खर्च होंगे? माँ माँ, असल में बात ये है कि अ, गेंद लानी है। ओह, पर पाँच रुपए तो तुम परसों भी ले गए थे गेंद खरीदने के लिए। कहाँ गई वो गेंद? अ, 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 वो अ, वो तो खो गई। गुड्डन के साथ टप्पे खेलने का खेल खेल रहा था, गेंद झाड़ियों में चली गई, फिर मिली ही नहीं। तो फिर मैं रोज रोज कहाँ से लाऊं गेंद तुम्हारे लिए? जाओ, नहीं है मेरे पास पैसे। बस माँ, सिर्फ एक बार और, मैं गेंद खूब संभाल कर खेलूँगा। ठीक है, पर अब आगे ना मांगना फिर से। माँ पाँच रुपए पप्पू को पकड़ाती हैं। पप्पू रुपए लेकर झटपट दौड़ पड़ता है। कुछ देर बाद वह नीली गेंद लिए मैदान में दिखाई पड़ता है। उसे देखकर सोनू, गुड्डन, धीरू, देबू सभी की आँखों में चमक आ जाती है। अरे वाह, नीली गेंद कहाँ से लाया पप्पू? अभी अभी ला रहा हूँ हामिद अंकल की दुकान से। गेंद तो बड़ी सुंदर है भाई, एक बार मैं छूकर देखूँ। एक क्या दस बार छूकर देखो, मैं खेलने के लिए ही तो लाया हूँ। वाह वाह वाह, आओ भाई आओ, खेल जमेगा प्यारा। फिर क्या था, कुछ देर बाद ही खेल जमता है। गुड्डन जोर से गेंद फेंकता है। गेंद लुढ़कते लुढ़कते नाले की ओर चली जाती है। दौड़ो दौड़ो, कहीं नाले में न चली जाए। कैसे जाएगी, sheru है ना। दौड़ sheru, दौड़ दौड़। sheru के साथ साथ बच्चे भी तेजी से गेंद के पीछे दौड़ते हैं, मगर वे सब गेंद को पकड़ पाएँ इससे पहले ही गेंद गहरे नाले में चली जाती है। हाय, मेरी गेंद तो गई। शायद sheru इस बार भी ले आए। sheru देर तक चक्कर काट कर आता है, पर उसके पास गेंद नहीं होती है। अब मैं माँ से क्या कहूँगा? कोई बात नहीं, तुम मेरी गेंद से खेल लेना, फिर दो चार दिन बाद माँ से मांग लेना पैसे। नहीं गुड्डन, माँ अब नहीं देंगी पैसे। पप्पू उसी समय घर की ओर चल पड़ता है। उसका चेहरा उतरा हुआ है। माँ माँ, मेरी गेंद। हाँ हाँ पप्पू, क्या हुआ तुम्हारी गेंद को? तुम इतना चुप। पप्पू बगैर कोई जवाब दिए चुपचाप खाट पर लेट जाता है। न जाने कब उसे नींद आ जाती है। उसे रात भर बस गेंद के सपने आते हैं। कभी गेंद उड़कर आसमान में चली जाती, कभी वह चाँद बन जाती, कभी तारा, कभी आसमान से टप करके एकदम सामने जमीन पर आ गिरती और पप्पू उसे पकड़ने के लिए दौड़ पड़ता। माँ माँ, मेरी गेंद। माँ, उदास मत हो पप्पू, मिल जाएगी गेंद, इतना परेशान क्यों हो रहे हो?
इतने में मम्मी दरवाजे की ओर देखती हैं। वहाँ उनको शेरू खड़ा दिखता है। पप्पू, ओ पप्पू, देख उधर। कहाँ माँ, कहाँ, किधर? अरे इधर नहीं, उधर उधर, दरवाजे की ओर। शेरू, ओ शेरू, वाह मेरे शेरू, वाह मेरे शेर, तुम मेरे सच्चे दोस्त हो। पप्पू के पास आते ही शेरू पूंछ हिलाता हुआ गेंद आगे बढ़ा देता है। पप्पू गेंद लेता है और शेरू को ज़ोर से थपथपाता है। फिर उसके बाद खेल के मैदान की ओर भागता है। आ जा शेरू, मेरे दोस्त, हम दोनों मिलकर खेलेंगे। तुम हो तो मुझे चिंता नहीं। इतने में उधर से गुड्डन, सोनू, धीरू और सारे बच्चे निकल आते हैं। खूब ज़ोर से तालियाँ बजाकर चिल्ला उठते हैं, हम भी खेलेंगे, हम भी खेलेंगे। और शेरू भी खेलेगा, इसी ने तो ढूंढी है मेरी नीली वाली प्यारी गेंद। हाँ हाँ खेलेगा खेलेगा, शेरू भी खेलेगा। शेरू जिंदाबाद जिंदाबाद। बीच में खड़े शेरू के चारों ओर गोल दायरा बनाकर सारे बच्चे नाचते हैं और शेरू बीच बीच में उछल उछल कर अपनी खुशी जताता है। इतने में दूर से माँ आती हैं और खेल के मैदान का ये अनोखा दृश्य देखकर खूब खिलखिलाकर हंस पड़ती हैं। शिक्षा, पशु पक्षी भी हमारे मित्र होते हैं।